आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सबसे आसान आइसक्रीम की रेसिपी। सबसे आसान मैं इसे इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इसे बच्चे भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैं कोई झंझट नहीं करना पड़ता, बिना गैस जलाए केवल दो चीज़ों से बन के तैयार हो जाती है और आप देख सकते हैं खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो आइए देखते हैं कि ये Oreo ice cream कैसे बनाते हैं। Oreo ice cream बनाने के लिए हमने यहाँ पर 10 ओरियो बिस्किट ले लिए हैं। यहाँ पर जो ओरियो बिस्किट मैंने लिए हैं वो वनीला फ्लेवर के हैं और साथ ही में मैंने यहाँ पर दस रुपये वाले दो पैकेट लिए थे, यानी कि दस दस रुपये के दो पैकेट लिए थे और उनसे बिस्किट निकाल के बाहर ले लिए हैं। अब हम इस तरीके की एक पॉलीथिन ले लेंगे और इन बिस्किटों को पॉलीथिन में ट्रांसफ़र कर देंगे और ट्रांसफ़र करने के बाद इस तरीके से बेलन की सहायता से इन्हें क्रश करना है। तो ध्यान रहे एकदम पाउडर नहीं बनाना है, रफली क्रश करना है। तो गाइज़ आपको अगर गुस्सा आ रहा है तो उस गुस्से को आप यहाँ पर निकाल सकते हैं। इस तरीके से आपके गुस्से में आपके बिस्किट है क्रश हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं बिस्किट है हमने क्रश करके ले लिए हैं और अब हम हाथों की सहायता से इन्हें हल्का मिक्स कर लेंगे और अब हम इन्हें साइड कर देंगे। अब मैंने ग्लास में ले लिया है एक कप दूध, एक कप यानी कि मैंने यहाँ पर 200 सौ एम एल दूध लिया है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो चम्मच चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फिर इसमें डाल दूँगी आधा चम्मच वनीला एसेंस। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है लेकिन मेरे पास अवेलेबल था तो मैं ऐड कर रही हूँ। और अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा दूध है तैयार हो चुका है आइसक्रीम बनाने के लिए। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं आइसक्रीम मोल्ड और अब मैं इसमें ओरियो बिस्किट जो क्रश करके लिए थे ना वो ऐड कर दूंगी। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि एक मोल्ड में मैं दो चम्मच बिस्किट ऐड कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो ऑलरेडी मैं कई वीडियो में आपको बिना मोल्ड के आइसक्रीम बनाना बता चुकी हूँ, तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर रेसिपी देखनी है उन सभी की तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ से जाके आप उसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरीके से सभी मोल्ड में मैंने ओरियो बिस्किट हैं ट्रांसफ़र कर दिए हैं। अब हम इसमें दूध ऐड कर देंगे जो हमने चीनी मिक्स करके तैयार किया है। और यहाँ पर जो दूध मैंने लिया है ये पहले से गर्म है और आप चाहें तो यहाँ पर फुल क्रीम दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो दूध लेना है वो गर्म करने के बाद आप ठंडा कर लीजिएगा। गर्म दूध का इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो जो हमारे बिस्किट हैं वो मेल्ट हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर हमने दूध को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब मैं इसके ऊपर लगा दूंगी एल्युमिनियम फॉयल। अगर आपके पास एल्युमिनियम फॉयल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर पॉलीथिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। पॉलीथिन लगाने के बाद रबड़ लगा दीजिएगा, उससे भी आपका काम चल जाएगा। अब मैं इसमें चाकू की सहायता से इस तरीके से होल कर दूंगी और होल करने के बाद अब हम इसमें लगा देंगे आइसक्रीम स्टिक। तो गाइस अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हमने आइसक्रीम स्टिक लगा दी है। अब हम इसे जमने के लिए रख देंगे। तो आप चाहें तो इसे छः से सात घंटे जमा सकते हैं और मैं इसे रात को जमाने वाली हूँ क्योंकि मैंने ये शाम को बनाई है तो मैं इसे ओवरनाइट जमाऊंगी, यानी कि हमें इसे जब तक जमाना है जब तक ये अच्छे से जम नहीं जाती। तो गाइस अब हो चुकी है सुबह और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि जो हमारी आइसक्रीम है वो कैसी बनी है। तो सबसे पहले हम एल्युमिनियम फॉइल को अलग कर देंगे और इस तरीके से हाथों की सहायता से घुमाते हुए इसे डिमोल्ड कर लेंगे। इसे डिमोल्ड करना काफ़ी आसान होता है, बहुत आसानी से निकल आती है। तो आप देख सकते हैं, देखने में ये काफ़ी अच्छी लगती है। हम इसे फटाफट से सर्व करेंगे। मुझे इसका जो कॉम्बिनेशन है ये काफ़ी अच्छा लगता है, क्योंकि नीचे तो ब्राउन रहता है, ऊपर वाइट, तो ये देखने में बहुत अच्छी लगती है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कितनी आसान है ये आइसक्रीम की रेसिपी, इसीलिए मैं आपको बोल रही थी कि इसे बच्चे भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत अमेजिंग लगती है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी नई और यमी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।